नमस्कार साथियों, छत्तीसगढ़ राज्य के विश्वविद्यालयों में अब पीएचडी साक्षात्कार की होगी वीडियो रिकॉर्डिंग। छत्तीसगढ़ राज्य के कुलपतियों को माननीय राज्यपाल महोदया ने निर्देश दिए कि अब छत्तीसगढ़ के विश्वविद्यालयों में पीएचडी में होने वाली अनियमितताओं को रोकने के लिए उसके साक्षात्कार की वीडियो रिकॉर्डिंग कराने के निर्देश दिए हैं। छत्तीसगढ़ के राज्यपाल जो कुलाधिपति होते हैं छत्तीसगढ़ राज्य के सभी विश्वविद्यालयों के, राज्यपाल आनंदीबेन के निर्देश के अनुसार उन्होंने ये भी कहा कि विश्वविद्यालय को उत्कृष्ट विश्वविद्यालयों की श्रेणी में शामिल होने के लिए एक रोड मैप बनाने को कहा है। और राज्यपाल ने सभी विश्वविद्यालयों में एंटी रैगिंग सेल और बालिकाओं के लिए लैंगिक शोषण प्रकोष्ठ भी बनाने, सभी विश्वविद्यालयों में ज़रूरतमंद विद्यार्थियों के लिए एक निधि बनाने को कहा जिसे विद्यार्थी ही आपस में इकट्ठा करें। पटेल ने, मैडम पटेल ने कुल, कुलपतियों को हॉस्टलों के दौरे करने के लिए भी कहा। ये भास्कर समाचार पत्र में प्रकाशित हुआ था और उन्होंने अपने दावा किया है कि दिसंबर 2017 में यहाँ पर सुंदरलाल शर्मा मुक्त विश्वविद्यालय में तीन सौ उनतीस पीएचडी घोटाले का खुलासा किया था। राज्यपाल मैडम ने मंगलवार को राजभवन में कुलपतियों की बैठक में कहा कि विद्यार्थियों के लिए पुस्तकालय उनकी सुविधा अनुसार देर तक खुले रहने चाहिए। विश्वविद्यालय विद्यार्थियों को गुणवत्तायुक्त शिक्षा देने के अलावा उनके चरित्र एवं व्यक्तित्व निर्माण में भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाए, उन्हें संवेदनशील नागरिक बनाएं, उनमें सेवा भावना जागृत करें ताकि वे समाज में सकारात्मक एवं सक्रिय भागीदारी निभा सकें। उन्होंने कहा कि कुलपतियों को विश्वविद्यालय के छात्रावासों में जाकर विद्यार्थियों की समस्याएं सुनने और उसके निराकरण करने के निर्देश दिए। उन्होंने ये भी कहा कि स्थानीय उद्योगों से विश्वविद्यालय को लिंकेज करना चाहिए ताकि विद्यार्थियों को रोजगार मिल सके। ये भी कहा कि विद्यार्थियों को रोजगार मिलने के अलावा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के हम फिट तो इंडिया फिट के अभियान को अपने विश्वविद्यालयों में लागू करने के निर्देश दिए और कहा कि विश्वविद्यालयों में खेलकूद की गतिविधियां बढ़ाई जाए जिससे विद्यार्थी फिट रहें। यहाँ पर कॉलेजों में छात्रावासों का हो स्वास्थ्य परीक्षण, इस बात को भी जो है सुनिश्चित किया गया है।
राज्यपाल मैडम ने कहा कि सभी महाविद्यालयों एवं विश्वविद्यालयों में विद्यार्थियों, विशेषकर बालिकाओं का स्वास्थ्य परीक्षण कराया जाना चाहिए, जिससे उनकी शारीरिक कमियों, कुपोषण आदि का समय पर पता लग सके। महाविद्यालयों में ऐसे सेमिनार आयोजित किए जाने चाहिए जिसमें विद्यार्थियों के परिजनों को भी विशेष रूप से बुलाया जाए। विद्यार्थियों को क्लासरूम में लेक्चरर देने के साथ लेक्चर देने के साथ उन्हें फीड फील्ड में ले जाकर ज़मीनी सच्चाई से अवगत कराना चाहिए। विद्यार्थियों को डिजी लॉकर उपयोग करने के लिए प्रोत्साहित करना चाहिए। विश्वविद्यालयों का नाम वर्ल्ड रिकॉर्ड में शामिल हो ऐसा कुछ विशेष कार्य करें, जैसे वृक्षारोपण आदि। यहाँ पर छत्तीसगढ़ में इस बात को सुनिश्चित करने के लिए राज्यपाल मैडम ने ये सारे जो जो विश्वविद्यालय के कुलपतियों को निर्देश दिए, कहा कि पीएचडी में साक्षात्कार अनिवार्यता होनी चाहिए, वीडियो रिकॉर्डिंग की व्यवस्था की जानी चाहिए। वीडियो रिकॉर्डिंग करने से ये होता है कि एक तो पीएचडी जो है ओपन पीएचडी होता है, जिसमें से स्कॉलर्स, एकेडमिशियन के अलावा दूसरे विभाग के स्टूडेंट, टीचर भी उसमें सम्मिलित हो सकते हैं। साथ ही साथ जो अन्य इसमें जो इंटरेस्ट देते हैं सब्जेक्ट से संबंधित, यदि मान लीजिए उनको कोई इंटरेस्ट है तो पीएचडी वाइवा में अनिवार्यतः उसमें उपस्थित हो सकता है और उसका वीडियो रिकॉर्डिंग किया जाना चाहिए ताकि इन फ्यूचर में कोई प्रश्न चिन्ह न लग सके। क्योंकि जब अनियमितताओं अनियमितताओं की बात आती है कि पीएचडी वाइवा तो केवल नाम मात्र का था और गाइड, विभाग, स्कॉलर, एक्सपर्ट सब मिलकर जो है उनको पीएचडी डिग्री दे दिया गया, ऐसा नहीं होना चाहिए। पीएचडी साक्षात्कार से तात्पर्य जो एक्सपर्ट, जो बाहर के जो एक्सपर्ट आते हैं वो ये ये देखते हैं कि क्या स्कॉलर ने खुद स्वयं पीएचडी का लेखन कार्य किया है और दूसरा चीज़ है उन्होंने खुद रिसर्च किया है या नहीं किया है, इस बात की व्याख्या की जाती है। चूँकि यदि वो खुद ही स्वयं पीएचडी किया होगा, राइटिंग स्किल उसका होगा, तो वो उस विषय पर जो है ज़्यादा जानकारी उनको होगा। इसलिए यहाँ पर ओपन वाइवा लिया जाता है ताकि सभी को जो पीएचडी किया हुआ है उसका आउटपुट है, उसका जो फाइंड आउट निकाला है, उसमें जो सजेशन दिया हुआ है वो उससे सारे लोग जो है अवगत हो सके।
और यही अपेक्षाएं की जाती है विश्वविद्यालय की कि उन्होंने जो है रियल में पीएचडी किया है या नहीं किया है। यदि एक्सपर्ट को लगता है कि उन्होंने खुद स्वयं पीएचडी नहीं किया हुआ है तो ऐसे पीएचडी को जो है निरस्त किया जा सकता है। साथ ही साथ ऐसे पीएचडी साक्षात्कार की वीडियो रिकॉर्डिंग को जो है आरटीआई के अंतर्गत मांगा जा सकता है, उसको देखा जा सकता है, उन्होंने जो प्रेजेंटेशन किया हुआ है वो बेहतर परफॉर्मेंस दिया है या नहीं दिया है, इस बात की भी सुनिश्चितता जो है राज्यपाल महोदय जो है सारे विश्वविद्यालय के कुलपतियों को सुनिश्चित करा रहे हैं। Thank you.